चुलबुले चुलबुले मस्ती के बुलबुले। ये है diamond yellow diamond yellow diamond मेरी जान।
हर तरफ से ठुकराए गए रोगी अब निराश न हों। यूनानी चिकित्सा के माहिर डॉक्टर असलम जावेद अब करेंगे हर असाधारण रोगों का सफल इलाज। कई लोग HIV AIDS, diabetes, piles, psoriasis, hepatitis B and C, skin problems, liver problems, kidney problems, hair problems, joint pains और डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स जैसी बीमारियों से राहत पा रहे हैं। दूर दराज के रोगी भी परेशान न हो। डॉक्टर असलम जावेद करते हैं ऑनलाइन ट्रीटमेंट। मिलिए डॉक्टर असलम जावेद से हेल्थ मंत्रा में।
देखिए हेल्थ मंत्रा हर रविवार दोपहर डेढ़ बजे सिर्फ इंडिया न्यूज पर।
इस कार्यक्रम के प्रस्तुतकर्ता हैं रेक्स रेमेडीज प्राइवेट लिमिटेड।
स्वागत है आपका ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश मुझे मौत की गुजारिश। मुझे मौत दे दो, मुझे मौत चाहिए, मुझे जिंदा नहीं रहना। यह एक अजीबोगरीब मांग है, अजीबोगरीब गुजारिश है, लेकिन सच है। अब तो सुप्रीम कोर्ट भी इस मांग पर सुनवाई कर रहा है, इस मांग की वजह को खंगालने में जुटा है। आखिर क्यों, आज की तारीख में यह सबसे बड़ा सवाल है।
जो बारिश है देखो ना,
इस शख्स की छटपटाहट महसूस कीजिए,
क्या मजाक है? You think this is funny? अंदर पता है कैसी घुटन होती है? You can't move.
60 seconds. Ethan Mascarenhas की जिंदगी के 60 सेकंड्स बर्दाश्त नहीं कर पाया। 60 seconds, Mr. Prosecutor. That's all, Your Honor.
खुद की मौत के लिए दलील सुनिए, जीने के अधिकार के लिए नहीं, मौत के अधिकार के लिए संघर्ष देखिए।
ये जो बारिश है देखो ना,
इस संघर्ष की वजह को एक बार फिर महसूस कीजिए।
एक ख्वाहिश है।
I'm okay, guys. ये रियल लाइफ की छटपटाहट है, मौत की गुजारिश है।
लेकिन अरुणा को देखिए, 35 साल से शांत, मृतप्राय लेकिन जिंदा। अरुणा की कहानी इतनी दर्दनाक है कि आप भी हिल उठेंगे। आप इस सोच में पड़ जाएंगे कि क्या भगवान किसी के साथ इतना अन्याय कर सकते हैं। 36 साल से बिस्तर पर पड़ी अरुणा हिल भी नहीं सकती क्योंकि वो कोमा में है। 1973 में मुंबई के केईएम अस्पताल में नर्स की नौकरी कर रही अरुणा के साथ एक सफाई कर्मी ने बलात्कार किया। विरोध करने पर उसके साथ मारपीट की और इस हादसे के बाद अरुणा कोमा में चली गई और 36 साल बाद भी अरुणा को होश नहीं आया। हादसे के वक्त अरुणा महज 23 साल की थी। बिस्तर पर पड़े पड़े अरुणा अब उनसठ साल की हो गई है। अब डॉक्टर भी नाउम्मीद हो गए हैं और उसकी देखभाल करने वाले भी। हर कोई अब यही चाहता है कि अरुणा को मर्सी किलिंग की इजाजत मिल जाए, लेकिन अपने देश का कानून इसकी इजाजत नहीं देता। अरुणा की देखभाल करने वालों ने सुप्रीम कोर्ट से गुहार लगाई है। सुप्रीम कोर्ट ने अरुणा मर्सी किलिंग मामले में तीन डॉक्टरों के एक का एक पैनल गठित किया है जो अरुणा की मानसिक और शारीरिक हालात का जायजा लेगा। साथ ही यह भी तय करेगा कि क्या यह मर्सी किलिंग का मामला बनता है। अरुणा रामचंद्रन शानबाग पिछले 36 सालों से कोमा में है और मुंबई के केईएम अस्पताल में उनका इलाज चल रहा है। अरुणा की देखभाल करने वाली पिंकी विरानी ने कोर्ट में याचिका दायर की थी। याचिका में कहा गया था कि अरुणा को बिना भोजन पानी के मरने की अनुमति दी जाए। पहले तो सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले की सुनवाई से ही इनकार कर दिया था, लेकिन फिर कोर्ट ने यह माना कि यह मामला पूरी तरह मर्सी किलिंग का नहीं है। अब कोर्ट ने डॉक्टरों का पैनल बनाया है जो अरुणा की जांच करने के बाद कोर्ट में रिपोर्ट देगा। आपको बता दें कि भारत में मर्सी किलिंग प्रतिबंधित है। भारत में इच्छा मृत्यु को लेकर कोई कानून नहीं है, लेकिन इस पर समय समय पर बहस होते रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया में इच्छा मृत्यु के समर्थन में एक डॉक्टर ने जब दलील दी तो उस डॉक्टर को डॉक्टर डेथ कहा गया। कनाडा के संविधान में दो धाराएं ऐसी हैं जिसके अनुसार किसी भी शख्स को इलाज को नकारने का अधिकार है, लेकिन वहां भी इस बाबत कोई कानून नहीं है। नीदरलैंड और बेल्जियम दो ऐसे देश हैं जहां इच्छा मृत्यु को कानूनी मान्यता प्राप्त है। कनाडा में आंशिक रूप से इसकी इजाजत मिलती है। आपको बता दें, इच्छा मृत्यु की इजाजत मिलती है और इलाज लेने से कई जगहों पर मरीज मना कर सकता है, लेकिन कानून नहीं है और भारत का कानून इस बात की बिल्कुल इजाजत नहीं देता। दुनिया में सिर्फ दो मुल्क हैं, बेल्जियम और नीदरलैंड, जहां पर मर्सी किलिंग की इजाजत मिलती है। हॉलैंड में भी इच्छा मृत्यु जायज है और बेल्जियम में कुछ कारण हैं जिनके बाद इसकी इजाजत दी जाती है।
और हमारे साथ स्टूडियो में दो खास मेहमान मौजूद हैं। हमारे साथ धर्मेंद्र आर्या साहब मौजूद हैं, एडवोकेट हैं, और हमारे साथ Dr vinod raina साहब मौजूद हैं, जनरल फिजिशियन हैं। इन दोनों से बात करेंगे। आप दोनों का ही बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में। डॉक्टर साहब, सबसे पहले आपसे मैं जानना चाहूंगा, आपके पास आना चाहूंगा, आर्या साहब से कानूनी जानकारी हम लेंगे इस पर, लेकिन पहले आपसे जानना चाहूंगा, 36 साल से अरुणा बिस्तर पर पड़ी है, होश नहीं है, कोमा में है, इसको क्या माने हम? मेडिकल भाषा में अगर देखने की कोशिश करें तो क्या है ये? वो जिंदा है क्या है?
बेसिकली इस स्टेज को हम वेजिटेटिव स्टेट कहते हैं कि पेशेंट बड़े देर से, छत्तीस साल बहुत टाइम होता है, उस टाइम से वो कोमा में है।
जी।
तो इस स्टेज को हम वेजिटेटिव स्टेट कहते हैं, जहाँ पर मरीज़ बिल्कुल उसकी जो सोचने की क्षमता है वो ख़त्म हो जाती है, बोल नहीं पाता, चल नहीं पाता, हिल नहीं पाता। तो ये जिस स्टेज में इस वक्त पेशेंट है वो मेरे को यही लग रहा है कि that the patient is in vegetative state.
जी। तो ऐसी कंडीशन में मेडिकल टर्मिनोलॉजी की अगर बात करें, डॉक्टर क्या सलाह देते हैं, डॉक्टर्स की सलाह क्या होती है?
देखिए, बहुत ही इस विषय पे बहुत ही चर्चा हुई है और हो रही है, लेकिन अगर आप मेडिकल इथिकली हमसे पूछें तो हम तो यही कहेंगे कि दैट जो मर्सी किलिंग है, जिसको हम इथोनेजिया कहते हैं, it should not be granted.
जी। जी। जी।
क्योंकि बेसिकली अगर आप सोचेंगे कि चार पाँच साल पहले जब हम देखते कि कुछ ऐसी डिजीज़ थी, फॉर एग्जांपल आप कैंसर को ले लीजिए, तो लगता था कि इसका कोई इलाज नहीं है, लेकिन आज कल अगर आप देखें कि तकरीबन 70 to 80 percent of the cancer is treated.
जी। जी।
और अभी रिसेंटली नई रिसर्च हो रही हैं, आप स्टेम सेल थेरेपीज़ से बहुत ही इम्प्रूवमेंट हो रही हैं, तो बहुत सारे पेशेंट्स रिकवर कर रहे हैं।
जी।
तो इसीलिए हम ये चाहते हैं कि आ, अगर दिन ब दिन हर दिन नई नई रिसर्च आ रही हैं और नए नए ड्रग्स आ रहे हैं, तो जब ये सारे ड्रग्स आ रहे हैं मार्केट में और आप इतनी सारी रिसर्च हो रही है, तो मर्सी किलिंग को according to medical ethics it should not be permitted.
जी। ji. Ji, euthanasia को मेडिकल एथिक्स के हिसाब से परमिट नहीं करना चाहिए, इसकी इजाज़त नहीं देनी चाहिए। डॉक्टर साहब मौजूद है हमारे साथ और धर्मेंद्र आर्या साहब भी मौजूद हैं, उनके पास चलते हैं। आर्या साहब, मुझे एक बात बताइए, अभी हमने दिखाया था एक रिपोर्ट जिसमें कई देशों का जिक्र किया गया, कहाँ कहाँ पर इच्छा मृत्यु की इजाज़त दी जाती है, कहाँ पर नहीं दी जाती। हमारा कानून क्या कहता है इसको लेकर, और जो कंडीशन अरुणा की है उस लिहाज से मैं पूछ रहा हूँ आपसे।
देखिए, दरअसल बात यह, भारतीय संविधान के आर्टिकल 21 के तहत जो है पर्सनल लाइफ एंड लिबर्टी की गारंटी दी गई है। कोई भी व्यक्ति उसे जीने का अधिकार है, अगर उसके अधिकार का कोई हनन होता है तो उसमें आप जो है अपने फंडामेंटल राइट्स का उपयोग करते हुए माननीय सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में जाकर के अपनी याचिका दायर कर सकते हैं।
जी।
लेकिन जहां तक अभी तक जितने भी कानून हैं, कोई भी मरने का अधिकार नहीं देता।
जी।
समय समय पर यह बात उठती रही है, बार बार ये बात का लो, लोगों के सामने आती रही है, जहां काफ़ी लोगों ने इसका समर्थन भी किया है। ऐसी बीमारियों के अंदर जहां बिल्कुल लाइलाज बीमारियां हैं, दर्द सहन नहीं कर पाते, पेशेंट तड़पता रहता है, जैसे कि अरुणा की कहानी है कि छत्तीस वर्ष तक ऐसी हालत में वो कोमा के अंदर हैं।
जी।
ऐसे हालात के अंदर जो है कई बार ऐसी मांग उठी है, लेकिन डॉक्टर साहब ने जिस तरीके से कहा है कि जिस तरीके से मेडिकल के फील्ड के अंदर डेवलपमेंट हो रही है, और अभी मैं आपको एक और किस्सा भी बताऊं, जैसे हिमाचल प्रदेश की एक महिला जो कि एमटेक की स्टूडेंट, एमटेक जिन्होंने किया हुआ था, बिट्स पिलानी की से स्टूडेंट थी, और उन्होंने भी जो है अपनी इच्छा मृत्यु की जाहिर की थी और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को उन्होंने पिटीशन भेजा था।
जी। जी।
लेकिन उसके बाद क्या हुआ, आज उनका ट्रीटमेंट हुआ है, वो पहले से काफ़ी बेटर हैं और आज वो खुद कहती हैं कि ये मेरी मूर्खता थी इस तरह की मांग करना।
जी।
अगर इस तरीके से ट्रीटमेंट जब हो जाता है, इस तरीके से नई नई डेवलपमेंट हो रही है, तो इस तरह का जो है कानून अभी तक ऐसा नहीं है। इवन मैं आपको बता दूं, डेवलप्ड कंट्रीज अमेरिका, यूके और जो बाकी कंट्रीज है, उन्होंने भी अभी तक इस चीज़ की इजाज़त नहीं दी है और वो भी चाहते हैं कि लास्ट मिनट तक जो है एफर्ट्स किए जाएं जीने के।
जी।
और ऐसे में कई बार क्या होता है कि लोग नाजायज़ फ़ायदा उठा लेंगे, क्योंकि क्या है, एक व्यक्ति कोमा में पड़ा हुआ है, उसके ग्रीडी रिलेटिव्स जो हैं वो जो है उसकी इच्छा मृत्यु की बात कर देते हैं और इस तरीके की याचिका दायर कर देते हैं।
जी।
दूसरा, करप्शन जगह जगह पर है, कहाँ तक रोकेंगे आप इस तरीके की बातों को?
जी।
जहाँ तक कानून कहता है, कानून ये बिल्कुल क्लियर करता है कि इस तरह का जो है अधिकार नहीं दिया जाना चाहिए। और आप देखो, क्योंकि मामला सुप्रीम कोर्ट के सामने है, अब सुप्रीम कोर्ट जो है कई बार पहले इस बात को नकार चुके हैं, माननीय सुप्रीम कोर्ट जो है इस बात को नकार चुका है, लेकिन अब ये क्योंकि नए सिरे से ये बात उठी है और अब जैसे तीन डॉक्टर्स का पैनल बनाया गया है और जो है आ, सुप्रीम कोर्ट के ही डेजिग्नेटेड सीनियर एडवोकेट को जो है एमिकस क्यूरी अपॉइंट किया गया है और उसके साथ साथ जो है भारत सरकार के जो अपने अटॉर्नी जनरल हैं उनको भी नोटिस दिया गया है।
जी। जी। जी।
ये सारे लोग जो है आपस में बैठ कर के तय करेंगे कि क्या इस तरह के पेशेंट जिनको 36 साल से कोमा में जो है रहे हैं, इतनी पीड़ित होने के बाद क्या उनको इस तरह का अधिकार दिया जाए या ना दिया जाए।
जी। जी, यही यही एक बड़ा सवाल है यहाँ पर आर्य साहब कि 36 साल 36 साल कम वक्त नहीं होता, कुछ महीने कुछ साल की बात होती है तो एक बार भरोसा किया जा सकता है। डॉक्टर साहब आपसे मैं जानना चाहूंगा, विनोद रैना साहब मौजूद हैं हमारे साथ, मुझे ये जरा समझाइए, 36 साल से जिस स्थिति में है अरुणा, उसके बाद अब जो केईएम अस्पताल के डॉक्टर हैं वो भी अपनी उम्मीद खो चुके हैं। तमाम रिसर्च हो रही है, तमाम चीजें सामने आ रही हैं, लेकिन हम कितनी उम्मीद अरुणा के लिए करें? अगर एक बार वो होश में आती भी है तो क्या उसका शरीर जो है वो उसका साथ दे पाएगा उस हद तक जैसे एक आम आदमी होता है?
देखिए सर, इस पेशेंट में अभी हमको जितना लग रहा है कि देखिए रिकवरी के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि छत्तीस साल बहुत टाइम है और छत्तीस साल से अगर पेशेंट कोमा में है तो definitely there are very less chance of recovery.
जी
लेकिन मैं एक चीज़ ये क्लैरिफाई करना चाहता हूँ। देखिए, अगर इस चीज़ को लीगली इन्होंने अलाउ कर दिया तो सर आप इमेजिन नहीं करोगे कि कल को पूरी तकरीब तकरीबन 0.1 percent of the total world population is disabled और इतनी एप्लीकेशंस आएंगी फॉर anmesia के लिए कि जिसको हम ऑनर किलिंग कहते हैं, इसके लिए आएंगे कि आप इमेजिन नहीं कर सकेंगे।
जी,
क्योंकि कल को एक पेशेंट है who is suffering from HIV, वो भी आ जाएगा, बोलेगा कि भाई यार मेरे को भी इच्छा मृत्यु चाहिए।
जी
और कल को एक आदमी है जो कमा नहीं रहा है और जिसके पास पैसे कम है और अगर उसको कोई ऐसी कोई डिजीज़ है, for example if he is suffering from cancer और समथिंग लाइक that, जहाँ पर उसको बहुत पैसे की ज़रूरत है, वो बंदा भी आएगा बोलेगा नहीं साहब मेरे को इच्छा मृत्यु की ज़रूरत है।
जी, जी।
तो इस चीज़ को आप लीगलाइज नहीं कर सकते, क्योंकि वन थिंग कि आप ये देख लें कि that this is medical ethically it is not correct.
मैं एक एक सवाल इसी में जोड़ना चाहूंगा और आप दोनों से मेरा ये कॉमन सवाल है। आपने जो बात कही डॉक्टर साहब, बिल्कुल मैं उससे सहमत हूं, पूरी तरह से सहमत हूं, लेकिन एक बात ये ये एक पक्ष है, दूसरा पक्ष अरुणा का है, अरुणा जैसे लोगों का है, उनके लिहाज से भी हमें सोचना होगा कुछ ना कुछ, या कानून को भी इस बारे में सोचना होगा। आपसे जानना चाहूंगा डॉक्टर साहब।
सर देखिए, मैं रियलिटी में देखिए I as a doctor I can better understand, मैं आपसे भी ज़्यादा समझ सकता हूँ कि वो छत्तीस साल बहुत टाइम होता है, definitely it is a very huge struggle, मानता हूँ मैं इस चीज़ को।
जी
लेकिन सर आप हर एक चीज़ को आप ध्यान में रखिए, आप मान के चले कि अगर आपने ये प्रथा स्टार्ट कर दी तो बहुत दिक्कत हो सकती है, बहुत ही प्रॉब्लम हो सकती है पूरी सोसाइटी में।
जी।
क्योंकि ये ये तो हम इस वक्त एक पेशेंट की बात करें सर, ऐसे पता नहीं कितने पेशेंट्स हैं, बहुत पेशेंट्स हैं।
जी,
आप इमेजिन करोगे कि that the patient who are suffering from cerebral palsy है, जिनको पैरालिसिस है, बहुत सारे कंजेनिटल डिजीजेज हैं, बहुत सारे सिंड्रोम्स हैं, उसकी वजह से जो पेशेंट सफ़र करते हैं।
जी, वो सभी इसकी डिमांड करने लगेंगे। जी अरे साहब, मुझे एक बात बताइए, तमाम बातें आपने सुनी डॉक्टर साहब की, एक एक पक्ष वो है जो उन्होंने मेडिकल एथिक्स की बात की है और दूसरा पक्ष जो मैंने उनसे सवाल किया अरुणा को लेकर। आपसे जानना चाहूंगा, इन तमाम चीजों को देखिए, दोनों तरफ से देखिए, क्या ऐसा कानून होना चाहिए या नहीं होना चाहिए?
देखिए, जहां तक कानून की बात है, इस तरह के केसेस के अंदर जहां 36 साल से जो है छत्तीस साल से कोमा में है, कानून इसको जो है काफ़ी पेशेंस से देखेगा, या ऐसे पेशेंट के लिए जो है कानून के यहाँ जो है पूरी सहानुभूति होनी चाहिए।
जी।
लेकिन क्या होता है कि अगर ऐसे एक केस को अलाउ कर दिया गया तो फिर उसके बाद क्या होगा कि जो बाकी लोग हैं वो पूरी बाढ़ की बाढ़ आ जाएगी और उसके अंदर बहुत सारे ऐसे केसेस भी होंगे जहां लोग इस बात का नाजायज फ़ायदा उठाना चाहेंगे और अपने आप को पेशेंट के अटेंडेंट जो हैं वो ख़ास तौर पे पिटीशन लगाना शुरू कर देंगे, क्योंकि पेशेंट तो कोमा में है।
जी।
हालांकि कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स को देखा गया है जहां चमत्कारी इलाज आ जाता है और फिर उसके बाद वो ठीक हो जाते हैं, और कई ऐसी बीमारियां हैं जहां पर पेशेंट दर्द सहन नहीं कर पाता, दर्द होता है, वो दर्द उस समय इतना ज़्यादा होता है कि उससे जीवन से मृत्यु अच्छा लगने लगता है।
जी। जी।
अगर ऐसे केसेस को अलाउ कर दिया गया तो इसका मिसयूज ज़्यादा होगा और यूज होने की बजाय।
जी।
सेकंड थिंग, मैं आपको एक बात और भी बता दूं, क्योंकि जो हमारा जो है आईपीसी के अंदर जो है अटेम्प्ट टू सुसाइड भी ऑफेंस है और अबेटमेंट टू सुसाइड भी ऑफेंस है, और यहाँ पर आप जो है ये सारे भी जो है कानून के अंदर जो प्रावधान है इनको भी ध्यान में रख करके देखना होगा कि कानून जिन्होंने बनाया है बड़ा सोच समझ करके बनाया है और वो सारा करते हुए
जी। जी। जी बिल्कुल, इन तमाम चीज़ों पर नज़र रखनी होगी, इन तमाम चीज़ों के बारे में सोचना होगा, तब आगे कुछ फैसला लिया जा सकता है और शायद इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने एक कदम आगे बढ़ाया। डॉक्टर साहब, एक आखिरी सवाल आपसे बहुत संक्षेप में जानना चाहूंगा, केवल एक सवाल अरुणा के बारे में। अरुणा की जो स्थिति है इस वक्त, मेडिकल टर्मिनोलॉजी की बात करें, वो जीवितों की श्रेणी में है, मृतकों की श्रेणी में है, क्या है?
सर देखिए, the patient is in vegetative state, it means कि that his brain, the the brain of the patient is not functioning and लेकिन पेशेंट जीवित है, लाइफ है, सो द पेशेंट का है जो इस वक्त है, ही इज़ जीवित में ही आएगा, but the patient is in a vegetative state.
ji. जी।
See, there are different states of the life.
ji. Ji.
See, I am in active form and the patient when he is in uh, passive form, that means he is not performing anything, he is involuntary, he is voluntary कोई काम नहीं कर पा रहा है, तो that stage is called vegetative state.
जी। जी, वो ऐसी स्टेट में है जिसको ना जीवित कह सकते हैं ना मृत कह सकते हैं।
So the patient,
हाँ, कुछ चीज़ें जरूर शरीर में काम कर रही हैं लेकिन ब्रेन डेड है, ये तमाम चीज़ें हैं, मेडिकल टर्मिनोलॉजी है। हालांकि कानून को लेकर जब बात हुई इन दोनों ही खास मेहमानों से, तो दोनों का कहना है इस तरह के कानून को इजाजत नहीं मिलनी चाहिए।
कानून की।
आप दोनों का ही बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। फिलहाल हमारी इस खास पेशकश में इतना ही।
no sir.
यहाँ पर रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए और ब्रेक के बाद भी यानी उस पर खबरें लगातार जारी हैं।